Hello everyone, good morning. अगर आप इस चैनल का कंप्लीट बेनिफिट लेना चाहते हैं तो आपको इस चैनल को प्लेलिस्ट के थ्रू एक्सप्लोर करना होगा। आप जैसे इस चैनल की प्लेलिस्ट को क्लिक करते हैं वैसे ही आपके सामने सारे टॉपिक्स की प्लेलिस्ट आ जाएंगी। मैंने यहाँ टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ क्लास के लिए फिजिक्स लेक्चर और साथ ही बीएससी बीटेक के लिए भी physics lecture and free PDF notes with experiments यहाँ मैंने अपलोड किए हुए हैं। हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो सब? तो इन करंट लेक्चर्स में हम पढ़ रहे हैं Application of dimension, और लास्ट लेक्चर में हमने dimension पर कुछ न्यूमेरिकल परफॉर्म किए थे और आपको भी मैंने एक न्यूमेरिकल करने के लिए दिया था। तो पहले उस न्यूमेरिकल को हम डिस्कस करते हैं, फिर नेक्स्ट Application of dimension हम देखते हैं। तो हमने आपको लास्ट न्यूमेरिकल ये करने के लिए दिया था, when a plane wave travels in a medium, uh, okay, travels in a medium, the displacement y of a particle located at x at time t is given by y equal to a sin bt plus cx, where a, b and c are constant. Find the dimension of b and c. B upon c हमें ये फाइंड करना था। तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि हमारा जो बेसिक प्रिंसिपल था वो था कि सेम क्वांटिटी ऐड होती है और सेम, सेम क्वांटिटी सब्ट्रैक्ट होती है, ये हमने पढ़ लिया था। अब आप देखिए, मैंने आपको बताया था ट्रिग्नोमेट्रिक जो भी रेशियोज होते हैं, साइन थीटा, कॉस थीटा, उस साइन के अंदर जो ब्रैकेट में जो एंगल, जो भी क्वांटिटी होती है वो एंगल होती है। तो अब देखिए साइन के ब्रैकेट में कौन सी क्वांटिटी है, B T plus C X, तो ये पूरी क्वांटिटी एंगल है। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ, देखिए मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि ये पूरी quantity B T plus C X एक एंगल है। ये क्लियर हुआ। और हमने लास्ट लेक्चर में देख लिया था कि अगर ये क्वांटिटी इक्वल में एंगल है तो ये भी एंगल होगी और ये भी एंगल होगी, क्योंकि कॉन्सेप्ट याद कीजिए एक, अगर हम एंगल में, अगर हम एंगल में एंगल जोड़ते हैं, थीटा वन में थीटा टू जोड़ते हैं तो हमारे पास थीटा थ्री ही आएगा। तो ये इस एंगल में इस एंगल जुड़ेगा तो हमारे पास एंगल ही आएगा। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो रही है ना, ये एक मैं कोशिश कर रहा हूँ समझाने की। ओके, तो ये आपको क्लियर हो गया। तो ये मेन बात है। तो इसकी जो, इसमें जो बीटी है उसकी भी dimension एंगल के इक्वल होगी और जो सी एक्स है उसकी dimension भी एंगल के इक्वल होगी, और यहाँ से हम बी और सी कांस्टेंट फाइंड कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पर इतना कर लिया आपने। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे dimension of B T, is equal to, ये इज कि किसके इक्वल होगी, एंगल के dimension के। एंगल की dimension क्या होती है, M zero L zero T zero. Okay, M zero L zero T zero, ठीक है। अब हम इस क्वांटिटी में भी dimension पुट कर देंगे, तो बी की जगह बी पड़ा रहने देंगे और टी की जगह हम लिख देंगे कैपिटल टी और यहाँ पर इक्वल लिख देंगे क्योंकि इस बार हमने dimension पुट कर दी है। तो यहाँ पर M zero L zero T zero, clear हुआ आपको। अब हमें बी की वैल्यू फाइंड करनी है, बी की dimension फाइंड करनी है, तो कैसे फाइंड करेंगे, लास्ट स्टेप में यहाँ लिख रहा हूँ B equals to M zero L zero T zero और ये टी आ जाएगा अपॉन में, तो ये हो जाएगा M zero L zero T minus one. तो आप बी की, अब ये आप dimension याद रखिए, बी की dimension है M zero L zero T minus one. Okay, तो बी की dimension क्लियर हो गई, याद रखना M zero L zero T minus one. अब बात करते हैं सी एक्स की dimension की, उसमें सी की dimension हम फाइंड करेंगे। तो सी एक्स की dimension भी किसके इक्वल होगी, एंगल के, which is M zero L zero T zero. तो यहाँ पर हम dimension, सॉरी यहाँ पर मुझे इसकी dimension लिखनी पड़ेगी क्योंकि मैंने इक्वल लगा दिया है, तो इधर भी मुझे dimension ही पुट करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सी एक्स है तो एक्स की dimension क्या होती है, लेंथ मतलब एल, क्लियर हुआ। तो ये बन गया, सी बन गया हमारे पास एम ज़ीरो, ये एल अपॉन में जाएगा और बाद में इन्वर्स हो जाएगा, तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ M zero L inverse T zero. तो ये क्लियर हुआ आपको। अब बी की क्लियर होगी आपको। हमें फाइंड क्या करना है, अब बी और सी की dimension पता लग गई। अभी हम क्वेश्चन में हमें निकालना है B by C, B upon C. Okay, तो यहाँ हम परफॉर्म करते हैं बी बाय सी। अब बी की dimension कितनी थी, M zero L zero T inverse, और सी की dimension कितनी है, M zero L inverse T zero. इतना क्लियर हुआ आपको? ओके, अब एल इनवर्स रेसिप्रोकेट होके क्या बन जाएगा, एल, ठीक है, बी बाय सी कर रहे हैं, एम जीरो एच टी जीरो को कोई मतलब नहीं है, इस एम जीरो को कोई मतलब नहीं है, एल इनवर्स बन जाएगा एल वन। तो ये हमारे पास बी बाय सी की dimension आ जाएगी, बी बाय सी की dimension आ जाएगी एल टी माइनस वन, या हम कह सकते हैं एल टी माइनस वन किसके इक्विवेलेंट होता है, dimension किसके इक्वल होती है, वेलोसिटी के। तो हम ये भी बोल सकते हैं कि बी बाय सी की जो dimension है वो वेलोसिटी की dimension के इक्वल है। क्लियर हो गया आपको बात ये? ओके, तो इस तरह से हम, हमें न्यूमेरिकल परफॉर्म करने होते हैं। अब हम एंटर करते हैं नेक्स्ट dimension के अंदर, नेक्स्ट एप्लीकेशन के अंदर।
तो dimension की हेल्प से हम फॉर्मूले भी क्रिएट कर सकते हैं। कोई नया फॉर्मूला जो बनता है, कोई नई इक्वेशन जो बनती है, वो भी हम dimension की हेल्प से क्रिएट कर सकते हैं। तो कैसे करते हैं, इसके लिए सबसे पहला एक्सपेरिमेंट, पहला स्टेप हमें एक्सपेरिमेंट करना होता है। ठीक है, मैं फिर से बता रहा हूँ, dimension की हेल्प से हम कोई भी फॉर्मूला क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए हमें सबसे पहला काम क्या करना है, एक एक्सपेरिमेंट करना है और उसमें हमें देखना है कि ये क्वांटिटी किन किन क्वांटिटी पे डिपेंड कर रही है। ठीक है, जैसे इस एग्जाम्पल की हम एक एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें मैं क्या करता हूँ, एक पेंडुलम लेता हूँ और वो पेंडुलम ऐसे ऑसिलेट कर रहा है। ठीक है, पेंडुलम क्या कर रहा है, ऐसे ऑसिलेट। तो मैंने इस एक्सपेरिमेंट को बहुत अच्छी तरह ऑब्जर्व किया और मैंने देखा कि इसका ये ऑसिलेशन किन किन क्वांटिटी पर डिपेंड कर रहा है। फिर से मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसके अंदर मैंने एक पेंडुलम को ऐसे ऑसिलेट करवाया और मैंने देखा कि ये पेंडुलम का ऑसिलेशन किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड कर रहा है। तो मुझे ये पता लगा कि जो ऑसिलेशन कर रहा है ये मास पे डिपेंड कर रहा है। अगर मैं मास चेंज कर रहा हूँ ना पेंडुलम का, तो ये ऑसिलेशन की भी चेंज हो रहा है। ठीक है, इसका मतलब ये ऑसिलेशन है जो मास पे डिपेंड कर रहा है। फिर मैंने देखा ग्रेविटेशनल एसेलरेशन पे डिपेंड कर रहा है। तो ये मुझे पता लग गया कि किन किन क्वांटिटी पे डिपेंड कर रहा है। जब भी हम एक्सपेरिमेंट करते हैं तो हमें ये बात पता लग जाती है कि कोई क्वांटिटी किन किन दूसरी क्वांटिटी पे डिपेंड करती है, इतनी बातें पता लग जाती हैं। लेकिन फिर भी फॉर्मूला क्रिएट नहीं हो पाता है। फॉर्मूला क्रिएट करने के लिए हमें डायमेंशनल एनालिसिस की हेल्प लेनी पड़ती है या dimension की हेल्प लेनी पड़ती है। तो उसी मेथड से हम एक फॉर्मूला क्रिएट करके देखते हैं। ठीक है, तो एप्लीकेशन नंबर टू है based on derivation of the relation between various quantities, derivation of formula. Okay, ये है एप्लीकेशन नंबर टू और ये एग्जाम्पल नंबर फाइव। हम इसके डायरेक्ट एग्जाम्पल स्टार्ट करते हैं। तो एग्जाम्पल है, suppose that the oscillations of a simple pendulum depends upon. पहली बात, ऑसिलेशन का मतलब ऐसे ऑसिलेट करना, तो यहाँ पर हम बोलेंगे ऑसिलेशन के अंदर जो क्वांटिटी इन्वॉल्व होएगी वो टाइम, टाइम है। कह रहा है ना, suppose that the oscillation of a simple pendulum depends upon, तो ऑसिलेशन का मतलब टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड किन किन चीज़ों पर डिपेंड कर रहा है? Depends upon mass of the bob. क्या होता है, ये जो पेंडुलम है, ये जो गोला होता है उसको हम बॉब बोलते हैं। जैसे ये बना के दिखाता हूँ, ये पेंडुलम है, तो ये जो पार्ट है जिसका मास m है इसको हम बॉब बोलते हैं। तो इस बॉब का मास कितना है, m। Okay, the length of string, जो पेंडुलम की रस्सी की लंबाई है, स्ट्रिंग की लेंथ है वो L है, और एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना है, g है, और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है थीटा। तो ये पेंडुलम है, ये इसका मास है बॉब का, ये लेंथ है, ये ऐसे ऑसिलेट कर रहा है इधर से उधर, तो ये जो ऑसिलेट कर रहा है ये इसका एंगल है थीटा, और क्या है एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, जो अर्थ हमें नीचे की तरफ एसेलरेट, जो, अ, ग्रेविटेशनल एसेलरेशन होता है वो है स्मॉल जी। तो हमने देखा कि हमने एक्सपेरिमेंट से ऑब्जर्व किया कि ये इन इन चीज़ों पर डिपेंड करना चाहिए। ये क्लियर हुआ। तो अब सबसे पहले अब हमें एप्लीकेशन देखनी है, क्वेश्चन प्रूव करने हैं, कैसे करते हैं देखो। तो सबसे पहले क्वेश्चन को अच्छी तरह देखना है। क्वेश्चन में कह रहा है कि सिंपल पेंडुलम का जो टाइम पीरियड है वो किन किन चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है। टाइम पीरियड मतलब ऑसिलेशन किन किन चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है, मास पे डिपेंड कर रहा है, लेंथ पे डिपेंड कर रहा है, एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पे डिपेंड कर रहा है और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट पर डिपेंड कर रहा है। ये लिखा हुआ है डिपेंड्स अपॉन इन चारों क्वांटिटी पर कौन डिपेंड कर रहा है इसका time period. Okay, dimensionally show which of the above factor have an influence upon the period and in what way. ये कह रहा है प्रूव करो कि which of the above factor have an influence upon on period, मतलब टाइम पीरियड पर, टाइम पीरियड का ये कह रहा है फॉर्मूला क्रिएट करो, यही कह रहा है एक तरह से। देखो समझो, which of the above factor have an influence upon the period, मतलब इन जो फैक्टर हैं चार, मास, लेंथ, जी, डिस्प्लेसमेंट, ये टाइम पर किस तरह से, अम, इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, टाइम को किस तरह से इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। मतलब हमें यहाँ पर टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्रिएट करना है। ठीक है, मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहला तो हमें ये क्वेश्चन ढंग से पढ़ना है और सबसे पहला स्टेप ये होता है कि क्वेश्चन को पढ़ के हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी है ये पता लग जाए। तो हमें ये कह रहा है कि टाइम पीरियड अपन को फाइंड करना है, टाइम, और उसके बाद हमें सबसे पहले टाइम पीरियड किन किन चीज़ों पर डिपेंड कर रहा है, मास पर डिपेंड कर रहा है तो हमें ये लिखना है मास पर डिपेंड कर रहा है, लेंथ पर डिपेंड कर रहा है तो हमें लिखना है लेंथ पर एल लिखना है, ग्रेविटेशनल एसेलरेशन पे डिपेंड कर रहा है तो हमें जी लिखना है, और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा पे डिपेंड कर रहा है तो हमें थीटा लिखना है। तो पहले, सबसे पहले ये आपको स्टेप नंबर वन क्लियर हुआ, ओके। तो सबसे पहले फाइंड क्या करना था, टी, और ये टाइम पीरियड किन किन चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है, मास, लेंथ, जी और थीटा। क्लियर हुआ, ओके। अब लेकिन मास, लेंथ, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा की हमें पावर तो नहीं पता ना कि कितनी पावर है। अब हमें देखना है कि फिर से देखिए एक बार कि टाइम पीरियड किन पे डिपेंड कर रहा था, मास पे डिपेंड कर रहा था, लेंथ पे डिपेंड कर रहा था, जी पे डिपेंड कर रहा था और थीटा पे डिपेंड कर रहा था। लेकिन इन मास के स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है क्या टाइम, मास के लेंथ के इनवर्स पे डिपेंड कर रहा है, ये नहीं पता हमें कि इनकी पावर कितनी है, ये अभी तक हमें पता नहीं लगा। तो हमें इनकी पावर नहीं पता है तो हम इनकी पावर पे एम के ऊपर ए लगा देते हैं रेंडमली, एम के ऊपर कुछ भी ए बी सी डी मैंने ऐसे लगा दिया क्योंकि मुझे पता नहीं है कि इनकी पावर कितनी है। आप कहोगे सर मैं तो ए बी सी डी नहीं लगाऊँगा, मैं तो पी क्यू आर एस लगाऊँगा, तो लगा दो, इनकी पावर हमें नहीं पता, अननोन है ये।
ठीक है, तो एक्सपेरिमेंट से हमें केवल इतना पता है कि टी इन पे डिपेंड करता है, लेकिन किस तरह डिपेंड करता है अभी तक ये नहीं पता लगा। यही हमें dimension से फाइंड करना होता है। ओके, तो ये हो गया हमारा, ये सबसे मेन स्टेप है। क्वेश्चन को देखकर देखना कि क्वांटिटी किन किन चीज़ों पे डिपेंड कर रही है। तो देखिए स्टेप नंबर वन, क्वेश्चन को देखकर ये पता करना कि क्वांटिटी टी किन किन पे डिपेंड कर रहा है, एम पर, एल पर, जी पे, थीटा पर। ठीक है, फिर मैंने इनकी पावर नहीं पता थी कि कितनी पावर है, तो इनकी पावर के ऊपर मैंने एम के ऊपर ए लगा दिया, बी के एल के ऊपर बी, जी के ऊपर सी, थीटा के ऊपर डी। तो ये आप अपनी रेंडमली कैसे भी, तो आप कहते हैं कि सर ऐसे भी कर सकते हैं कि अब मैं थीटा के ऊपर ए लगाऊं। यस, अननोन क्वांटिटीज हैं ये। क्लियर हुआ आपको ये? अब प्रोपोर्शनल जैसे ही हटेगा वहां पर हमारे पास आएगा कांस्टेंट, तो T equal to K M A L B G C theta D. तो ये आपको स्टेप क्लियर हो जाना चाहिए। प्रोपोर्शनल आएगा, हटेगा तो यहाँ पर आ जाएगा कांस्टेंट। यहाँ पर कांस्टेंट जब भी प्रोपोर्शनल हटता है, जो कांस्टेंट आता है वो डायमेंशनल लेस कांस्टेंट होता है इस हमारी एप्लीकेशन में। एप्लीकेशन नंबर टू में जो भी हम कांस्टेंट लेंगे वो हमारा डायमेंशन लेस होगा, तो उसकी dimension की कोई टेंशन हमें नहीं है। तो ये स्टेप नंबर वन आपको क्लियर हो गया होगा। स्टेप नंबर सेकंड में क्या करना है कि जितनी भी क्वांटिटी है उनकी हमें dimension लिखनी है। सबसे पहले टाइम, टाइम की dimension क्या होती है, M zero L zero T one, direct T one भी लिख सकते हो, M zero L zero T one भी लिख सकते हो, ये बात अपन को क्लियर है। मास की क्या होती है, एम वन, ठीक है। लेंथ की क्या होती है, M zero L one T zero, या एल वन भी लिख सकते हैं। ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, कोई भी एक्सेलरेशन होता है उसकी dimension होती है एल टी माइनस टू, तो यहाँ पे भी हो गया एल टी माइनस टू। और एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की क्या होती है, M zero L zero T T zero. आपको पता है एंगुलर या एंगल ये डायमेंशनल लेस क्वांटिटी होती है, तो सबकी dimension निकालना आ गया। स्टेप नंबर सेकंड कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, स्टेप नंबर थर्ड में क्या करना है, सभी की dimension हमें इस इक्वेशन में पुट करनी है। जैसे टी की dimension हमें यहाँ पुट करनी है, एम की, एल की, जी की, थीटा की हमें इस इक्वेशन में सबकी dimension पुट करनी है। तो मैं टी की जगह रख दूंगा M zero L zero T one. ये देखिए put all dimension in formula, तो यहाँ पर हमारे पास था टी, मैं फिर से लिख देता हूँ ताकि आप कंपेयर कर सको, एम ए एल बी, ओके, और था अपने पास जी सी और थीटा डी। फिर से मैं प्रॉब्लम हो रही है तो एक मिनट रुको, एक मिनट फिर से लिखता हूँ।
तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ dimension, यहाँ पे हमारा था वो इक्वेशन थी T इक्वल्स टू के और यहाँ था M A L B G C और थीटा डी। ओके, ठीक है। अब हम यहाँ पर काम करते हैं सबकी dimension. तो टी की dimension कितनी है, M zero L zero T one. K dimensional less है तो हमें यहाँ पर क्वांटिटी उसकी dimension उसकी नहीं लिखनी। एम की dimension capital M, M one, तो एम की जगह मास की जगह क्या लिखेंगे हम, <coughs> सॉरी एम वन, और इसकी पावर कितनी है ए। एल की dimension क्या लिखेंगे एल वन, पावर कितनी है बी। जी की dimension क्या लिखेंगे एक्सेलरेशन की L T minus two, power कितनी है सी। थीटा की dimension क्या लिखेंगे M zero L zero T zero, power कितनी है डी, तो M zero L zero T zero power D है, तो एम dimension लेस है, तो जो dimension लेस है उसे कैसे लिखेंगे, उसे नहीं लिखेंगे। क्लियर, क्लियर है आपको? तो हमने इसकी dimension यहाँ पे नहीं लिखी क्योंकि dimension है ही नहीं, तो लिखेंगे क्या। तो मास की लिख दी, लेंथ की लिख दी और एक्सेलरेशन की dimension हमने लिख दी। ओके, अब एक बात आप यहाँ पे देखेंगे कि मैंने टी में इसको केवल टी वन ना लिखते हुए मैंने इसको M zero L zero T one लिखा है, ठीक है। तो ये इधर वाली जो इक्वल वाली है ना, उसमें आपको चाहे वो टी वन ही है लेकिन फिर भी आपको एम जीरो एल जीरो लगाना पड़ेगा। क्यों लगाना पड़ेगा अभी क्लियर हो जाएगा, क्योंकि हम दोनों तरफ पावर्स कंपेयर करेंगे। बताता हूं कैसे। अब इधर वन इंटू ए पावर इसकी एम वन है और बाहर ब्रैकेट के बाहर क्या ए, तो वन इंटू ए कितना हो गया ए, तो एम की पावर बन गई A. One into B, L के यहाँ पर देखिए एल वन इंटू बी ये बन गया एल की पावर बी। अब यहाँ पे देखिए एल टी माइनस टू और पावर कितनी है सी, मैं फिर से बनाता हूँ, एल टी माइनस टू की पावर कितनी है सी, तो एल की पावर कितनी हो जाएगी सी, टी की पावर माइनस टू की सी से मल्टीप्लाई होगी तो टी माइनस टू सी। तो ये क्लियर हुआ आपको ये स्टेप पूरा। ओके, अब जब पावर्स बेस सेम होते हैं तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, तो एम ए बेस कितना है एल, पावर ऐड हो जाएंगी B plus C, T minus two C, M zero L zero T one. Okay, ताकि मैंने इधर इसलिए टाइम, टाइम के साथ साथ एम जीरो एल जीरो भी लगाया ताकि आप कंपेयर कर सकें दोनों और। जैसे इधर एम है, इधर एल है, इधर टी है, तो इधर एम एल टी होना चाहिए, ताकि चाहे एम ज़ीरो है चाहे एल ज़ीरो है तो भी। क्लियर हुआ आपको इतना। अब आपके पास दोनों तरफ एम एल टी आ गया, इधर भी एम एल टी आ गया, इधर भी एम एल टी आ गया। अब आप पावर्स को कंपेयर कीजिए, क्या कीजिए, पावर को कंपेयर। तो यहाँ पर एम के ऊपर कितना है, पावर को कंपेयर क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, याद कीजिए। जैसे हम यहाँ पर एक क्वांटिटी हमारे पास, अम, टू एक्स, और यहाँ पर हमने जैसे बेस हमारा टू है, इधर टू एक्स आया मैथ्स में याद कीजिए, इधर टू स्क्वायर है, तो दोनों तरफ इधर टू स्क्वायर है, तो दोनों तरफ क्या है, बेस क्या है, टू है, तो उनकी पावर इक्वेट हो जाती है, तो एक्स इक्वल टू टू हो जाएगा। क्लियर हुआ? अब इधर क्या है, एम है, एम की पावर ज़ीरो है, इधर एम की पावर ए है, तो दोनों की पावर को इक्वेट क्यों करो, तो ए इक्वल टू कितना आ जाएगा अपने पास, ज़ीरो। तो यहाँ पर हम लिख देंगे ए इक्वल्स टू ज़ीरो। अब यहाँ पर पावर कितनी है, एल की पावर कितनी है, बी प्लस सी, और यहाँ पर तो सबसे पहले हमने क्या फाइंड कर लिया, ए इक्वल टू ज़ीरो। ओके, अब यहाँ पर एल की पावर कितनी है, बी प्लस सी, यहाँ पर एल की पावर कितनी है, ज़ीरो, तो कंपेयर करो, b plus c equals to zero. Okay, यहाँ पर टी की पावर कितनी है, माइनस टू सी, और यहाँ पर कितनी है टी की पावर, वन, तो two minus two C equal to one. तो ये क्लियर हुआ पावर कैसे कंपेयर करनी है, वेरी गुड। आगे देखिए, अब यहाँ पर देखिए ए इक्वल टू कितना है, zero, B plus C equal to zero, देख लिया था ना अभी हमने लिखा, तो यहाँ से मैंने सी को इधर ट्रांसफर किया तो आ गया b equal to minus c, इसको मैंने ब्रैकेट में बंद कर लिया, ये मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। Minus two C equal to कितना था, वन, तो यहाँ से सी की वैल्यू आ जाएगी माइनस टू अपॉन में आ जाएगा, c equal to minus half आ जाएगा। अब b equal to minus c है, इसमें यहाँ पर मैं सी की जगह पुट कर दूंगा माइनस हाफ। ये देखिए b equal to minus c, c की जगह minus half, minus minus plus, तो b की वैल्यू मेरे पास आ गई है हाफ। अब मेरे पास a की वैल्यू आ गई है, b की वैल्यू आ गई है और c की वैल्यू आ गई है। तो जो मेरी इक्वेशन थी t इक्वल्स टू k, क्या क्या था इसमें, M A L B G C theta D था ये। ओके, अब theta D dimensional less quantity है और जो dimension लेस होती है उसको कांस्टेंट कहते हैं। तो थीटा डी भी यहाँ पर कांस्टेंट है और के भी कांस्टेंट है। कांस्टेंट मल्टीप्लाई होते हैं तो एक नया कांस्टेंट आता है। जैसे दो कांस्टेंट है और तीन भी कांस्टेंट है, जैसे एक कांस्टेंट है टू, ये मान लें कि के की वैल्यू टू है और थीटा डी ये भी एक कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू मान लीजिए थ्री है, तो टू इंटू थ्री अगर होगा तो आएगा क्या, सिक्स। तो ये एक नया कांस्टेंट आ जाता है। जब दो कांस्टेंट मल्टीप्लाई होते हैं तो हमें एक नया कांस्टेंट मिलता है। क्लियर हुआ आपको? ओके, तो यहाँ पर हम लिख देंगे के और थीटा मल्टीप्लाई डी की जगह एक नया कांस्टेंट जिसको हम कहेंगे के डैश। क्या बोलेंगे, के डैश। तो आप देखिए, तो अपने पास मैं फिर से लिखता हूँ, आराम से देखिए, क्योंकि ये पहला एग्जाम्पल है तो थोड़ा टाइम दो मिनट लग जाएंगे, कोई बात नहीं, लेकिन हमें समझना बहुत ज़रूरी है। M A L B theta C, sorry G C और थीटा डी। अब थीटा डी और के की जगह मैंने लिख दिया के डैश, तो यहाँ आ गया के डैश, यहाँ जाएगा एम ए एल बी और जी, जी सी, M A L B G C. तो ये क्लियर हुआ आपको, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं वैल्यू पुट करने वाला हूँ, ये देखो अब के डैश है, के डैश पड़ा, एम की पावर ए है, ए की वैल्यू कितनी निकाली हमने, ज़ीरो, तो मैंने यहाँ पे ए की जगह ज़ीरो पुट कर दिया। आगे कितना है, एल बी, बी की पावर कितनी है, हाफ, तो मैंने हाफ पुट कर दिया। जी सी, सी की पावर कितनी है, माइनस हाफ, तो मैंने माइनस हाफ कर दिया। अब एम की पावर ज़ीरो कितना होता है, वन, किसी भी क्वांटिटी की पावर ज़ीरो होती है वन, तो यहाँ एल हाफ और जी, जी माइनस हाफ है, तो एक्स माइनस वन कितना होता है, वन अपॉन एक्स, तो जी माइनस हाफ होगा one upon G, G half. ये क्लियर हुआ, G one minus one by two equal to one upon G one by two, ये पता है ना आपको। तो जी माइनस, तो जी माइनस हाफ को मैंने लिख दिया one upon G one by two, ये क्लियर हुआ आपको, ओके। अब किसी की पावर भी हाफ होती है, हम उसको लिखते हैं रूट, चाहे रूट लिख दो चाहे हाफ लिख दो, एक ही बात है। तो एल की ऊपर भी आ गया रूट और जी के ऊपर भी आ गया रूट, तो ये हमारे पास फॉर्मूला क्रिएट हो गया के रूट एल अपॉन जी। तो इस तरह से फिजिक्स में हमारे फॉर्मूला हम क्रिएट करते हैं। अब एक चीज़ और रह गई जो कि लिमिटेशन एंड dimension की, जो भी हमारे पास कांस्टेंट आता है dimension से हम उस कांस्टेंट की वैल्यू नहीं निकाल पाते हैं। कांस्टेंट निकालने का कोई अलग मेथड होता है, लेकिन अभी अपन को इतना ही समझना है। फिर से एक बार रिवीजन अगर करें तो सबसे पहले क्वेश्चन को देखकर हमें इक्वेशन बनानी होती है। तो हमने क्या किया, क्वेश्चन को देखकर इक्वेशन बना ली। उसके बाद स्टेप नंबर सेकंड क्या होता है, जो भी इक्वेशन है उनकी हमें dimension यहाँ पर लिखनी है। तो पहले आप क्वेश्चन को देख के इक्वेशन बना सकते हो, यस, उनकी dimension लिख सकते हो, यस। फिर हमें क्या करना है, फिर हमें उस फॉर्मूले में सारी dimension पुट करनी है और इधर भी एम एल टी और इधर, दोनों तरफ हमें M L T, M L T form में इस तरह से लेकर आना है। फिर हमें पावर को कंपेयर करना है। क्या करना है, पावर को कंपेयर। यहाँ पर हमने पावर कंपेयर किया। पावर को कंपेयर करने के बाद हमें पावर्स उस फॉर्मूले में पुट करनी है और हमारा फॉर्मूला तैयार। ठीक है, तो अब अभी तो हमें टाइम लगा है, लेकिन हमें कोशिश करनी है कि आगे से आगे जो क्वेश्चन है हम सही भी करें और हमारा टाइम भी कम लगे। ठीक है, तो हमें लास्ट में ऐसा ट्राई करना है कि ये क्वेश्चन मैक्सिमम हमारा टू मिनट्स के अंदर अंदर ही हमारा हो जाए। जब हम आगे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस करेंगे, तब हम देखेंगे कि हम कैसे 15 क्वेश्चन 30 मिनट्स में करते हैं। तो उसके लिए पहले आपको ये बेसिक क्लियर होना चाहिए, ठीक है, उसके बाद ही हम ऐसा परफॉर्म कर पाएंगे। तो अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया है तो ये क्वेश्चन आपको कर-, ट्राई करना पड़ेगा। ये क्वेश्चन वो इसी पे बेस्ड है, एप्लीकेशन 2 पे बेस्ड है। Example number 6, by the method of dimension obtain an expression for the surface tension S of a liquid rising. अब इसमें तो डायरेक्ट कह रहा है, देखो, obtain an expression for surface tension S of a liquid rising in a capillary tube, assuming that S, S मतलब surface tension, depends upon mass, pressure, pressure of liquid and radius of the capillary tube, take K equal to half. तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा ज़्यादा इजी है क्योंकि देखो इसमें हमें डायरेक्ट कह रहा है कि पहले तो सरफेस टेंशन का एक्सप्रेशन फाइंड करो, और ये कह रहा है कि सरफेस टेंशन मास पे डिपेंड कर रहा है, प्रेशर पे डिपेंड कर रहा है और रेडियस पे डिपेंड कर रहा है। तो पहला स्टेप जो हमारा है वो तो डायरेक्ट हो जाएगा कि सरफेस टेंशन डिपेंड कर रहा है मास पर और किस पे डिपेंड कर रहा है, प्रेशर पर, और किस पे डिपेंड कर रहा है, रेडियस पर। और जैसे ही हम ऐसे ही बनाते हैं उसके बाद हम लिखते हैं ए बी सी, क्योंकि पावर्स हमें नहीं पता होती। और अगर प्रोपोर्शनेट आएंगे तो हमारे पास आएगा कांस्टेंट। इस बार हमें कांस्टेंट की वैल्यू भी गिवन है हाफ। तो इतना करके मैं आपको छोड़ देता हूँ ये क्वेश्चन हाफ, इधर आ गया एम ए पी बी और आर सी। क्लियर हुआ इतना? तो ये क्वेश्चन आप अपने आप परफॉर्म करो, नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे इसको, ठीक है। तो आज के लिए केवल इतना ही, बाकी करेंगे नेक्स्ट LECTURE.